पिछले दो सालों में रोमांटिक ड्रामा और एक्शन से भरपूर फिल्मों ने स्क्रीन पर अपना दबदबा बनाया है, जिससे थ्रिलर के दीवाने और भी रोमांचक अनुभवों की तलाश में हैं। ऐसा लगता है कि उनका इंतजार आखिरकार खत्म हो गया है। अगस्त के महीने में रक्षाबंधन, 15 अगस्त और जन्माष्टमी की छुट्टी में आप फिल्म आलिया बसु गायब है सहित कई बेहतरीन फिल्मों का आनंद थिएटर्स में ले सकते हैं। इस महीने आपको डर, रोमांस और एक्शन से सब कुछ मिलेगा।
आगामी 9 अगस्त को रिहैब पिक्चर्स की रोमांटिक ड्रामा और एक्शन से भरपूर फिल्म आलिया बसु गायब है रिलीज होने जा रही है। फिल्म में अनुभवी कलाकारों में Vinay Pathak, Raima Sen और वीरों की धरती राजस्थान के झुंझुनू से सलीम दीवान जैसे कलाकार नजर आएंगे। फिल्म सस्पेंस से थ्रिलर से है जो आपको पसंद आएगी। फिल्म कलाकार सलीम दीवान ने फिल्म से जुड़े अनुभव साझा किए हैं।
तो ये फिल्म संदेश वाली फिल्म नहीं है कि इसमें कोई संदेश आपको मिलेगा। अ, बस ये एक एंटरटेनमेंट ड्रामा है जो किडनैपिंग पे बेस है। और हाँ, इसमें थोड़ा सा एक न्यू एज सिनेमा है ये, यूथ को ये बहुत कनेक्ट करेगी क्योंकि अ, ये इसमें कुछ चीज़ें जो मैं ऑन कैमरा नहीं बोलना चाहता, जो कि आपको थिएटर में देखने को मिलेगा, वो सस्पेंस, वो थ्रिलर। सो संदेश वाले मोड को मत समझो आप, और इस विचार के साथ फिल्म को देखने मत जाओ कि आपको कुछ संदेश मिलेगा, कुछ ज्ञान मिलेगा, बस एंटरटेनमेंट के लिए जाओ आप।
फिल्म में कई चौंकाने वाले ट्विस्ट और टर्न नजर आ रहे हैं। फिल्म के प्रतिभाशाली मुख्य कलाकार सलीम दीवान ने कहा कि आलिया बसु गायब है के साथ हम एक ऐसा अनुभव लेकर आए हैं जो मनोरंजन और रोमांच को एक साथ जोड़ता है। उन्होंने कहा कि मेरे लिए आलिया बसु गायब है एक शानदार थ्रिलर है जिसमें कई चौंकाने वाली बातें हैं।
देखो, फिल्म बनाने के लिए सिर्फ ज्ञान वाला स्पेस सफिशिएंट नहीं है। फिल्म का मतलब होता है एंटरटेनमेंट, और फिर फिल्म का मतलब होता है एंटरटेनमेंट, और फिर फिल्म का मतलब होता है एंटरटेनमेंट। तो इसमें एंटरटेनमेंट भरपूर है।
आलिया बासु गायब है अभिनेता सलीम दीवान की दूसरी फिल्म है। फिल्म में नजर आने वाले अनुभवी एक्टर सलीम दीवान ने बताया कि फिल्म की स्क्रिप्ट में काफी रहस्य है। वहीं बतौर एक्टर इस फिल्म को उन्होंने एक चुनौतीपूर्ण बताया। यह फिल्म एक अलग तरह की फिल्म है जो युवाओं के साथ हर वर्ग को ध्यान में रखकर बनाई गई है। 9 अगस्त को सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है।
अभी जब इसका ट्रेलर लॉन्च हुआ, इसका म्यूज़िक लॉन्च हुआ, उसके बाद इतने सारे मीम्स बने हैं, तो मैं सब तो नहीं देख पाया, लेकिन बहुत सारे मीम्स बन रहे हैं।
मतलब मुझे हंसी आ रही है। <laughs> सो, बहुत सारे डायलॉग्स हैं इसमें और अभी तो डिजिटल का ज़माना है तो आप एक वर्ड बोलते हो तो उसके बहुत सारे मायने निकल जाते हैं और लोग उसको मीम्स बना के सबको सेंड करते हैं और उसका मज़ा लेते हैं। तो इसमें बहुत सारे मीम्स बने आपको यूट्यूब पे देखने को मिलेंगे। <laughs>
एक्टर सलीम दीवान से उनके धोरों की धरती से लेकर माया नगरी तक के सफर के बारे में बात की तो उन्होंने बताया कि जिंदगी चुनौतीपूर्ण होती है, लेकिन उसे आसान बनाना आना चाहिए। मैंने अपने जीवन में स्ट्रगल तो किया, लेकिन अब ऐसे फिल्में बनाकर वे ये संदेश देना चाहते हैं कि किसी काम को आप करो तो उसे ईमानदारी और वफादारी से करना चाहिए।
आ, मुश्किलों का सामना करना ये ये तो ऑब्वियस है। लाइक आप कुछ भी ज़िंदगी में कुछ ऐसा करना चाहते हो जहाँ से आपका कोई रिश्ता नाता नहीं है तो मुश्किलें तो आती है बट मैंने सब मुश्किलों को बहुत शांति से प्यार से और इंजॉय किया उस मोमेंट्स को कि मुझे वहाँ तक जाना है कि मैं फिल्म इंडस्ट्री में अपना नाम कमा सकूँ और मैं अपनी जगह बना सकूँ। बस उसी प्रयास में लगा हूँ।
फिल्म आलिया बसु गायब है रिलीज होने जा रही है। इस फिल्म की कहानी पल पल सस्पेंस पैदा करते हुए अनेक मोड़ से गुजरती है और हर मोड़ पर दर्शकों को चौंकाती है। बॉलीवुड डायरी जैसी सार्थक और मुख्य धारा की फिल्म से अपने करियर की शुरुआत करने वाले शेखावाटी के युवा अभिनेता सलीम दीवान इसमें अनूठे किरदार में नजर आएंगे। फिल्म राजस्थान के प्रमुख शहरों के साथ ही देश भर के सिनेमा में 9 अगस्त को प्रदर्शित होगी।